यह जो स्कूटी खड़ी है यह है इसे अप्रोच रोड और यह एक छोटा सा सिजनेबल फिर बार बार में आपको यही कहूंगा तो कि यह रिवर जो है यह रिवर नहीं है एक छोटा सा नाला भी नहीं बोल सकते एक पानी का फ्लो है जो बारिश में ज्यादा बैता है बाकी ताइम कम बैता है लेकिन पानी सूख था भी नहीं है यह अब देख सकते हैं कि यह कर्व का शेप है इसे यहां से और यह कर्व का शेप में से तीन साइड को घेर के यह रिवर निकलती है गर्मी के टाइम पर यहां पर बोरिंग करने पर आपको कम से कम फुट पर पानी मिन जाएगा तुकि यह पानी का यहां पर स्टोरेज रहता है गर्मी में पर यहां पर यहां पर बांद डरा हुआ तो उस बांद से गर्मी पर पानी आप पर श्टोरेज किया जाता है प्रिश्ट प्रापर्टी एं यह उपर पत्थर जो पड़े है यह उपर उपर ही पत्थर है पॉल कमपॉंड का इंका प्लान था फिर यह उन्होंने कैंसल कर दिया प्लोट की साइज है इसकी 30 गुन था यह इससे रोड फ्रेंटेज सामने यह रस्ता गाउं की तरब जाता है अब हम जानती इसके प्राइज हो लोकेशन के प्लोट की प्राइज है डेड़ लाख रुपए पर गुन्ठा निगूशिबर लोकेशन है मुंबई से दो घंटे की दूरी पे खोपोली पाली रोड से 6 किलोमेटर अंदर एक गाउं है वाकनवाडी उस वाकनवाडी गाउं में 30 गुन्ठे का प्लाट है जोकि रीसेल है फूरसाइट कंपाउंड है इसको लाइट आई भी है मैं दिखाना भूल गया आगे एक फामोस वहां तक लाइट आई भी है साधनता 20-30,000 रूपय लाइट के लिए और खर्चा पड़ेगा क्योंकि यहां पर पोल नहीं आया इलेक्रिसिटी का वह आपको लेना पड़ेगा उनर आपको खुद लेके देंगे जो बेच रहे हो तो यह आपको लोकेशन कैसा लगा जरूर बताईएगा तब तक के का यह एऑपको लेक descendsड़ीमatifा कि आपको लिए यहां बताइगा कि यहां पर खिधा गवल वे लेकंपकोंकि कीछ यह आपको